कि सब्सक्राइब आर चैनल फर मोर विडियोज प्रेस बेल आइकान तो गेट नोटिफिकेशन अब आर विडियोज नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल महेश प्रजाबती में आज हम करने वाले 10th क्लास का हिंदी मिडियम का अलजेबरा का 4th lesson आर्थिक नियोजन का exercise 4.4 4.4 है उसमें हम mutual fund SIP के बारे में देखने वाले mutual fund क्या होता है SIP क्या होता है उसकी पूरी information के लिए मैं एक separate वीडियो बना दूगा जिसका link जल्दी आपको description box में मिल जाएगा यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए और साइट में दीए कई bell बटन जरूद दबाई जिससे के आने वाले educational, motivational और educational tips क्योड़ी लोगातार आपको मिलती रहे यदि आप हिंदी वीडियो में है तो हमारे इस एप को जरूद डाउनलोड करिए इस एप में आपको जिब्रा होजिमेंटरी के चैप्टर से चैप्टर वाइस और साथ साथ से प्रैक्टिस के सारे के सारे वीडियो के solution मिल जाएगा तो उसको आप Google Play Store से डाउनलोड कर सकत ुमें चैनले हो जैका सबस्टेन कर सकते हैं प्रそうですね अमें अ कर से में देना प्रता है और दलाली के उपर हमें DST भी दिना जैसे दलाली कितना है समध्य दलाली 100 रुपया है 100 रुपय के उपर हमें DST भी पे करना पड़ता हूँ लाली के उपर ना कि सेर्ड जो मार्केट बल्व उसके उपर नहीं स Zarly अब ढूह मिम्हाया घ्रल सर इस एक आ Alt yazar एल्मुल दो सीर्वमे हैं बाजार कभी बिलगीET जो हमारा सरी erene वह किसे उपर हुपर रहा है बागर मूले ना कि उसके अंकित मूले के उपर है दो से करेम करते समय पर्शेश कर रहे हैं तो जो से का बागर मुलेवध हो प्लेस दलाली भी तो एक्स्टा जूड़ जाएगी तो मतलब सेयर का रेट क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा तुछ जोड़ देंगे तो जो क्रे मुल्य है वह बढ़ जाएगा जब बेचते हैं तो उस समय क्या होता है घरजाता सब्सक्रिदे कि किसी को सो रुप्य की सेयर लेकिन दलाल के थूरू बेची तो अपना पैसा ले जाएगा तो 100 रुपे का मैंने बेचा लेकिन दलाल अपना 2-3 रुपे लेकि जाएगा मुझे अगर 2 रुपे ले तो 98 रुपीज मिलेगा इस तरह वहां पर क्या है सेर खरीचते समय ध्यान देना आपको कि बेचते समय क् अगर्ण हो जाता है रुपीज में घ्यान पर जाता है तो यहां पहले कोशन में क्या किया है आपर खरीच रहा है तो खरीचते समय उसकी वैलु क्या हो जाएगी बढ़ जाएग्यों 200 रुपया है प्लैस दलाली की दर्वी दलाली बी उसमें जोड देते हैं तो चलिए लि और दलाली की दर 0.3% और यह दलाली किसके उपर 200 रुपे के उपर लगी तो हम दलाली यहां निकाल लेंगे इसको ब्रोक्रेस कहते हैं दलाली इस इक्वल टू 200 का 0.3% 200 बुड़े 0.3 अपॉन हंड्रेट जीरो से जीरो कैंसल जीरो से जीरो कैंसल तीन का बुड़ा है दो में करें तिन दोनी छे जीरो पॉइंट आ गया 0.5 लेकिन 6 नहीं लिखते है बल्गी या लिखते है छेजिरो शीच्छी पैसा अब यह यह मुल जाएगा जूड जाएक जब खरीजा रहे तो समय रेट का होता है बढ़ जाता है क्रेम ले तो लिखेंगे क्या पूछा ता हूंप तो सेर का क्रेम जब लिखेंगें सेयर का क्रै मुल्य शेर का क्रै मुल्य बराबर इसमें दो चीज़े एक बाजार मुल्य और प्लस दलाली दलाली जिती थी उसको मिसमे का करेंगे जोड देंगे दलाली कितनी थी जिरो 0.60 बाजार मुल कितना है 200 प्लस 0.60 आ गया रूपीज टू हंड्रेड पॉइंट पैसा मत्तब कि 200 200 रुपया साड़ पैसा इस तरह हम ने आप एक बाजा एक जू सेर है उसका क्रेमुल ग्याद कर दिया कोशन ममरर 2 हमारा है एक सेर का बाजार मुल हजार रुपया है एक की सेर का बाजायर मुल कितना है हजार रुपया था जब और बेटा गया जिस पेढ़ 0.1 परसन दलाली दी गई अब झThe here a गई भी बटिव तो कि कि पाजार लेगी डलाल अपना 0.1 मतलब उसका 0.1 परसें ले जाएगा तो क्या हो जागा ऊसकी जो बिक्री मुल्य हो जाएगा क्म हो जाएगा इसी तरह आपको निकाला है यहां बाजार की इतना दोस हो फालाइगा कितना है 2000 यहाँ पे दलाली बाजार कशे जेकर बहु हुआ कम हो Expect है मतब क्या पर जाहरम मुले से दलाली को माइनस करते हैं उसको मैंने सब्सक्राइब करते हो yes तो आप खुछते ट्राइक रिए कोश्चन नमबर थाड देखते हैं को अब थाड़ हमारा देखिए क्या है निम्रिकी सेर क्रेख विवरान पत्र के रिक तस्थानों की पूर्ति कीजिए बी मिंस खरीदे और यह मिंस विक्री किया मतब बी मिस बाय और यह मने सेल किया यहां क्या है बाय खरीदा है उसमें राट का होजाए गाला का चेमत कितनी हो झाला है और क्या और तो शेर का मुले दिया था दो सो रूपी तो इहां टुटले सेवेंटीफाइच किया है वह सेल किया है तो से का मुले निकालना है दलाली दलाली को पर 6 GST S GST और बाद में सेयर की किमत कित्नी पी वह बतानी तो देखें फॉस है यहाइन ये तêsक बचलते हैं और सेयल की संख्या कहां है पाईलय वाले सेय्स सवाल उसमें कितने से वाइठ किया है आओर से का बाजयार मुल्य कि एक कि से र का कर बाजयार कर पा बाजयार कि मुल्य दिया है 45 र歌त हैतलिश रूपय है तो सब कुल कि बाजार मुल किसका सेर का is equal to 45 बुडे 100 is equal to rupees 4500 4500 का उन्होंने total share purchase कि आप उसके उसके ऊपर क्या बोल ले हैं share की तो कीमत आ गई उसके बोल ले हैं दलाली की दर दी गई है दलाली हम निकालते हैं तो लिके जैंठें दलाली की दर, 0.2%, यह दलाली की दर है, तो हमें दलाली किस पे निकालना पड़ेगा, बाजार मुल्ले पे, तो लिखेंगे हम, दलाली, दलाली बराबर, 4500 का 0.2%, 4500 गुड़े 0.2 बटे में कितना, 100, 0 से 0 कैंसल, 0 से 0 कैंसल, अब हम क्या करेंगे, 4500 गुड़े 0.2 कर देते हैं, 5 दुनी 10 को 0, और 4 दुनी 8, 8 एक 9, 9.0, लेकिन 9.0 लिखी जरो उतना है क्या लिख सकते हैं, 9 लिख सकते हैं, और ओभी क्या हैगा, रूपीस में, मतलब दलाली कितना है, 9 रूपया, दलाली कितना है, 9 रूपया, दलाली तो यहीं कितना है, 9 % CDSt, देना है, तो दलाली के ऊपर निखालेगे, ना कि बाजारी म्लों पर ध्यान दीजिएगा, बच्चे कन्फ्यूज आते हैं, कि इसके उपर दलाली देना है, जो हमारी दलाली 9 रूपय थी, उसके ऊपर देना है, तो लिख लेंगे, हमें यहाँ प लाते हैं तो सी जीएस्टी इस इक्वल टू नौ रुपे का नौ परसें नौ गुड़े नौ बटे में सव नौ का नौ में क्या सी हो जाएगा बटे में सव सव से बाग देना असान होता है कितना जीरो है दो जीरो है ना पीछे से जीरो पॉइंटे वन रुपिस इस में यहां लिग देंगे हम यह हमारे क्या हो गया जीरोपीस प्लड़े नौ परसे सीह सीचिण जीरोपॉइंटे सेम आएगा तो देर्फोर यह जीएश्टी इस इकवल डूरूपी इस जीरो पॉइंट एट वन अब लाश में क्या पुछा है सेर्स की कुल कीमत कैसे हो जाएगी देखिए जो बाजार मुलने था हुआ तो था ही साथ साथ में दलाली प्लस यह दोनों भी क्या हो जागा उसके अंदर वाइल प्लस यह प्लस यह थीनुओ कर देते माइनस कर देटे लेकिन पर्शेस करें तो इसको और इसको इसको हम क्या करेंगे चार हजार पानत हो में जोड़ देंगे तो लिखते हैं यहाँ अपर सेयर्स का मुलेस यह की कुल कीमत बराबर अब इसमें क्या चीज रहेगा चार हजार पांसो बाजार मुले रहेगा प्लस दलाली 9% प्लस उसके उपर GST जो है CGST और SGST भी लही देंगे 0.181 प्लस 0.81 सबको जोड देंगे तो आएगा 4510 रुपया 10.62 पैसे मतलब यह रुपय में आ गया इस तरह हमने आपके question number जो थर्ड था उसका फर्स्ट हमने निकाल दिया question number second पर आपको समझा दे question number जो second है वहाँ पर क्या था वहाँ पर सेल करना था ना की खरीदना सेल करना है तो उसमें से क्या करना पड़ेगा आपको सेम इसी तरह दलाली निकालने पड़ेगी उस दलाली के उपर CGST और SGST निकालना पड़ेगा तो जो भी वहाँ पर market value होगी बाजार मुल होगा उसमें से आपको दलाली CGST प्लस SGST इन दोनों को तीनों को करना पड़ेगा माइनस करना पड़े ती नों को माइनस करते हैं तो जो सेर का मुल्य है वह ग्यात हो जाएगा तो मैं बता जरो तक समझा किती थी स्वेंटि इवाइट थीओ और सेर So sexual किटना था 200 की एक सेर का मुल्य कितना कितना निकालना है 9% cght और sght सेम रहेगा अगर cght जीतना है उतना ही 9ght फिर लास्ट में क्या रहेगा चेहर की कीमत लिखे के लास्ट में इसे रिखे की कीमत बराबर जो भी बाजर हो रहे उसमें से आप क्या करना इन तीनों एमाउंट को जोड़ देना एक साथ में माइनस कर देना या तो यह माइनस यह माइनस यह तीनों लिखेंगे तो भी एक साथ में चलेगा मतब कि आपको जोगी बाजार मुले उसमें से हमें दलाली और सी जीएश्टी और येस जीएश्टी तिनों एक साथ में का गर देंगे माइनस कर देंगे तो कुश्चिन नबर सेखन को आप ट्राइ करिए बहुत एजी है कुश्चन नबर 4 हमारा है स्रीमती देशाई ने 100 रुपय अंकित मुल्य के सेर्स बाजारे मुल्य 50 रुपय होने पर विक्री की तब उन्हें 4988 मतब 4978 रुपय बीस पैसे प्राप्त हुए दलाली का दर 0.2% तथा दलाली पर घ्याज़टी की दर 18% हो तो उन्होंने कितने सेर्स बिक्री की ग्यात कीजिए देखें यहां पर क्या है सेर्स की संख्या ग्यात करने के लिए हमें क्या होगा हुल उनोंने जितना amount प्राप्त किया उसको हमें क्या करना पड़े के amount से डिवाइट करना पड़ेगा सफोरस करिया उन्होंने onग्nt की Microsoft अ Sharp करिया पानीए उन्हो customer प्राप्त किया और एक share का मुल्य कितना था 100 रूपया है तो उनको कितना निदे करना उसमें हमें 12 मायनस करना पड़ता है कंजा लाली ओर जो भी अक्त करने के बाद रहाम होगा इसलिए क्लेशंट करते हैं शाद मुल्य दुजकत है पता है और तो एक सेर का बाजार मुल्य बराबर कितना पचास रुपया है एक सेर का मुल्य है पचास रुपया है अब उसके उपर हमें क्या देना है दलाली दलाली कितना दिया हुआ है दलाली की दर 0.2% तो लिखेंगे हमें आपे दलाली की दर 0.2% इसलिए दलाली कितनी हो जाएगी 50 रुपे का 0.2% पचास गुड़े 0.2 upon 100 कैंसल करते हैं 0 से 0 कैंसल 5 दूनी 10 कितना आगया 0.2 upon 2 दो से कैंसल करेंगे 2 एकम 2 आ गया यह हमारी क्या गई दलाली कितनी आ गई 0.1 1 नहीं लिखते हमेंगे यह लिखते हैं 1 0 त दस पैसा यहां दलाली है अब इसके उपर उसने जीस्टी भी दिया जीस्टी कितना जीस्टी की तना दिया अब क्या करते हैं हम इसको इसे लिख लेते हैं जीरो पॉइंट वन जीरो इंटू यह दो जीरो है पीछे से दो अंके बाद दसमलों लगा देंगे तो क्या जाएगा जीरो पॉइंट वन एट अब गुड़ा करते हैं यहां पर अठ्र एकम अठ्र हो जाएगा तो अठ्र लिखेंगे लिकी दसमलों कितने हैं के बाद लगेगा यह ध्यान दीजिए और यहां पर जीरो है तो जीरो में लिखेना पड़ेगा अठ्र एक दो तीन चार एक और ले हो जाएगा कितना गया जीरो पॉइंट जीरो वन एट यह क्या हो गया हमारा दलाली पर जीएश्टी हो गया अब हमें क्या करना है एक शेयर का विक्रे मुल्य जो भी आपका मार्केट वैल्यों होगा उसमें से हमें दोनों को माइनस कर देंगे मतंब पच्चास माइनस जीरो पॉइंट वन जीरो माइनस जीरो पॉइंट वन एट पच्चास ऐसे रहेगा यह दुनों जूट जाएंगे एक और यहां पर गलत हो गया 01018 है अब एक और यहां पर जीरो है कितना हो जाएगा एक हो जाएगा तब कि 50-0.118 माइनस कर देंगे तो आएगा 49.882 एक कैसे आए हो भी मैं आपको बता देता हूँ 50.000 लिखना पड़ेगा पॉइंट के इचे पॉइंट आगे कितना है 0 यहाँ पे 118 उसके अधा माइनस कर दीजिए 288.94 आगे अब देखिए हमें क्या निकालना है यहाँ पे सेरों की संख्या निकालना है एक सेर का मुल्ले हमें पता चल गया और पूरे सेर का मुल्ले तो दिया ही तो लाश मिली देंगे हम सेरों की संख्या सेर की संख्या बराबर क्या होता है एक पूरे सेर का कुल सेर का विक्रेमुल है कुल विक्रेमुल बटे एक सेर का विक्रेमुल कुल विक्रेमुल यहां पर दिया हुआ था 4988.20 अब हम देखे क्या करना है अभी पॉइंट रिमूव करने के उपर कितने हैं एक दो दो अंक के बाद दसमरो है नीचे कितने हैं मैं तो तीन हमके बाद पूर उपर करें हजार से नीचे है तो 498820 दसमरों अब जाएगा लेकिन एक जिरो एडवांस में लग जाएगा यहां पर क्या करें दसमरों पूरा पूरा अब इसको हम कैंसल करेंगे तो उपर कितना बचेगा कितने सेर्स हो गई उनके पास 100 सेर्स बेचा है तो यहां पर पूछा था कि उन्होंने कितने सेर्स की विक्री की इस तरह यहां पर कोश्चन नमबर फोर हमने कंप्लेट कर दिया यह मारा है मिश्टर डिसुजा ने 50 रूपया अंकित मुल्य के थे मुल्य के अधी मुल्य पर खरीद हिए किया, मतब कि कितना सेर्स क्या है 200 सेर्स किया थे 200 गुड़े जो भी उसका एंसर आएगा हम 500 का 200 गुड़े 500 कर देंगे तो हमारा टोटल इंवेश्टमेंट उनका पता चल जाएगा अब आगे देखते क्या वह लाएं उस पर कंपणी ने 50% लाभांस दिया मतलब डिविडेंड दे दिया उनको फाइदा हो गया चलिए अब उसके बात क्या लाभांस मिलने पर उनमें से सव सेर की 10 रुपे की और मुले से वीकरी तता से दस से एक रुपे अधी मुल्य से विकरी मतलब और उन्हें बढ़ा दिया अब प्रत्य व्यवहार में 20 रुपय दलाली जितना भी व्यवहार कर रहे हैं उन्हें हर बार 20 रुपय दिया तो उन्हें इस वीवार में लाप हुआ या हानी कितने रूपय हुआ या ग्याद करी है तो बहुत यह आसान इसको ध्यां से देखे आपको आसानी समझा पहले हमें क्या करना उनका टोटल इंवेश्टमेंड मतलब तोटल नंका कितना इंवेश्टमेंड वह पहले निकालते ह में आपे बाजार का बाजार पहले क्या लिखेंगे अंकित मुल्य सेयर का कि एक कि सेयर का अंकित मुल्य कितना था पचास रुपया था और अधी मुल्य में कितना है 100 रुपया है कितना है 100 रुपया बाजार मुल्य कितना अंकित मुल्य कितना है 50 गता और अधी मुल्य कितना है 100 तो पजार का उसमें बढ़ जाएगा यह प्लस पचास देड़ हो जाएगा इसलिए कि बाजार मुल्य एक पाजार मुल्य पराबर 50 प्लस 100 इस इक्वल टू रुपीस देड़ सो बतर एक एक सेर उनको कितने में पड़ी डेड़ सो में पड़ी और उनने कितना सेर पर्चिस किया है 200 सेर पर्चिस किया है तो लिखेंगे 200 कि सेर्स का क्रे मुल्य या मुल्य लेखते हैं यापे का कि बाजार कि मुल्य कितना हो जाएगा 200 गुड़े सारी नीचे लिखते हैं यापे 200 गुड़े 1500 इस इकल टू पंदर दुनी तीस हो जाएगा एक दो तीन एक दो तीन जीरो मतब तीस हजार रुपया मतब उनका टोटल इंवेस्टमेंट कितना है तीन जार लेकिन उसके उपर दलाली भी देना पड़ा है तो दलाली भी लिखना पड़ेगा हमें दलाली बराबर कितना है बीस रुपया है रुपया लेकि देते हैं दलाली बीस रुपया इसलिए कुल सेर्स का क्रेम उले तीन जार प्लस बीस इस इकॉल टू तीस हजार बीस रुपया यह टोटल उनका क्या हो गया इंवेस्टमेंट हो गया क्याया कि तोटल उन्हें कितना इन्वेश्टमेंट किया अब हजान थिस रुपया इंवेश्टमेंट क्या है थे तीन की परषीक हां कि वीकुर्च कतना तेन संक्रीक कहां पर है यहां पर हम लोगा सरे यहांपर 200 सेर तो 200 सेर के ओपर उन्रों क्या सब्सक्ना मिलेगां 50% विडंड किसके ओपर मिलता है अंकित मुल्य पर मिलता है तो अम लिखेंगे एक एक जो सेर उसका लाभाँनस एक सेर पर एक सेर पर 라प्त लाभांस कितना हो जाएगा एक सेर का मुल्य कितना था अंकित मुल्य 50 पचास रुपय का 50 परसेंट यह होगा जीरो जीरो कैसल जीरो से जीरो कैसल पाट पैचे पचीस मतलब एक जो सेर है उसके उपर उनको कितना मिलेगा 25 रुपया मिलेगा एक सेर पर उनको कितना मिला है 25 रुपया उन्होंने कितना सेर कितना सेर खरीदा था 200 तो कितना हो जाएगा multiply कर देते हैं इसलिए कुल सेर रुपय कुल सेर पर प्राप्थ लाभांस बराबर 200 गुड़े 25 तो कितना गया रुपीज 25 रुपया इसको अमने के पॉइंट वाइस रखेंगे तो फिर बेटर रहेगा क्योंकि आपको लाभांस में समझाने में एजी रहेगा उनको लाभ हुआ कि हान्यों इसको पॉइंट नबर 1 डालके रखिए और इसको पॉइंट नबर 2 क्योंकि यहा यह क्या करना है इसको फिप्टी पर जो सब्सेश क्या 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 है लिगन कैसे कि किया उसका आउ मुल्ड कर के मताब 50 रुपए का 50 रुपए अंकित मुल्ड़ था उसमें 10 रुपए उन्होंने कम करके तो लिएंग यहां पर सो सेर्स का विक्रे मुल्य क्या क्या उन्होंने पता है ना सो सेर्स का विक्रे मुल्य और उन्होंने पच्चास रूपे में 10 रूपे कम करके बेच दिया मत्तब सव गुड़े चालीज इस इक्वाल रूण को कितना मिल गया चार हजार मिला लेकिन देखें यहां पर उन्होंने जो सेर्स विक्रे किया है उसके उपर भी तो दलाली दिया है तो उसको दलाली भी थे हमें क्या करना पड़ेगा इसमें से माइनस करना पड़ेगा तो लिखेंगे सव सेयर्स के विक्री से प्राप्त रकम विक्री लिख देख्या विक्री से प्राप्त रकम कितनी मिले गुने चार चारहजा था ही प्लस दलाली उनको कितना देना पड़ेगा बीस रुपए देना पड़ेगा मतब उनको 39980 ये इतना रुपया उनको मिलेगा यहां पॉइंट नबर ठर्ड रखते हैं यहां पर दिक दो बार पैसा मिलेगा एक बार तो क्या है कमपनी उनको 55 रुपय एक बार उनके मुमन में आया सौचेर उन्हें बेच दिया और भी 10 रुपया कम करके 50 रुपया आंकीत मुले दूपया करके 4,000 बेच दिया और उसके 20 रुपया दलाने में तो 3,980 रुपया मिल गया दो बार उनको पैसा मिल चुका है अब कितनी सेर बची है सव सेर और बची हैं तो सव सेर को उन्हें किया 75 रुपया अधिमूले लेकर के बेच दिया तो लिखेंगे सव बची सव सेर सव ने लिखना है बचे हुए सव बचे सव सेर का विक्रे मुली इसओने क्या किया सव सेर कु उन्होंने बेचा लेकिन उसके ऊपर कितना अधिमोले लिया पचात्ता रुपया मतब पचास रुपया था ही प्लस पचात्ता रुपया आउर ले लिया मतब सव गुड़े एक सो पच्चीस तो आजाएगा गुड़ा का जेंगे इतना वान टू फाइस जिरो जिरो मतब बारह जार पांसो रुपया उनको यहां पे मिल गया लेकिन यह ही अमाउंट मिलेगा इसके ओपर विवन क्या देना पड़ेगा दलाली देना पड़ेगा मतब्स रुपैस में से प्राप्त रकम बराबर इसमें क्या होगा बारह जार पांसो माइनस में से अमें क्या अबड़ेगा बीस तो आज आएगा बारह जार चारसो अश्य रुपया है यह हमारा पॉइंट नमबर फोर होगा अब देखिए उन्होंने कितना खरी तकता है टीन थीजार बीस रुपिया लगा था अब तीन बार यहां फायदा हो चुक़्ा एक बार 3,980 रुपय फायद हुआ है एक बार 12,480 रुपय फायद हुआ है तो यह क्या करेंगी यह जो इमाउंट उनका फायदावाला है और यह उनका इंवेस्टमेंट है अब इसमें से इन दोनों इन तीनों को जोड़ देंगे और इसमें से माइनस कर दें तो पता चल जाएगा उ यहां पर देखिए यहां 5,000 मिला है यहां पर से म्याँट मिला है तीनों आश जोड़ देगे मतले की कुल उन्होंने रकम प्राप्त की तो लिखेंगी हम यहां पर प्राप्त रकम बराबर पहला पाच जर मिला है प्लस 3980 मिला है प्लस 12480 मिला है यह टोटल एमाउंट हो जाएगा रूपीज 21460 रुपया 21460 उनको मिला है पॉइंट नमर हम डाल देते हैं इसको पॉइंट नमर हमारा फाई हो जाएगा अब देखिए इस पूरे व्यवहार में देखिए उन्होंने कितना लगाया था तोटल इंवेश्मेंट कितना था तीस जार बीस रुपया और मिला कितना केवर 2460 बता है इसमें हानी हुई अब हानी हुई तो हानी निकालना है तो हानी बराबर टोटल इंवेश्मेंट उनका कितना था तीस हजार बीस माइनस 21,460 माइनस करेने के तो आएगा 8,560 मतलब उनका कितना नुक्सान हुआ 8,560 रुपय का नुक्सान हुआ इस तरह है कोश्चन नमबर फाई ह ने complete कर दिया यहां पर हमने exercise 4.4 पूरी तरह complete कर दिया है हमारी वीडियो कैसे लगी comment में जरूर बताए अगर हमारी वीडियो आपको अच्छे लिगी तो अपने दोस्तों में जरूर सेयर करें thank you